Hello friends, once again welcome back to YouTube channel tips and tips. दोस्तों, यूपीएससी ने निकाली बम्पर भर्ती, तो इस वीडियो में हम इसी भर्ती के बारे में बातचीत करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यूपीएससी यानी यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन ने इंजीनियरिंग सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2023 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। उम्मीदवारों के लिए परीक्षा शुरू होने के तीन सप्ताह पहले ई एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे। यूपीएससी इंजीनियरिंग सेवा प्रारंभिक परीक्षा का आयोजन 19 फरवरी 2023 को होगा और 327 पदों पर तैनाती की जाएगी। अगर एलिजिबिलिटी की बात करें तो प्रशिक्षुओं के पास मान्यता प्राप्त संस्थान या यूनिवर्सिटी से इंजीनियरिंग में बैचलर डिग्री होनी चाहिए। प्रशिक्षु 4 अक्टूबर तक अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं आवेदन शुल्क की यानी फ़ीस की। तो सामान्य वर्ग के उम्मीदवार को इसके लिए दो सौ रुपये आवेदन शुल्क देना होगा। वहीं महिला, एससी, एसटी और दिव्यांग वर्ग के उम्मीदवारों को शुल्क के भुगतान में छूट दी गई है, यानी उन्हें कोई शुल्क नहीं देना होगा। अब बात करते हैं कि अप्लाई कैसे करना है। तो उम्मीदवार यूपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर क्लिक करें, नया पंजीकरण विकल्प पर क्लिक करें और वन टाइम प्रोफाइल बनाएं। अब लॉगिन करें और ESE प्रारंभिक 2023 के लिए अप्लाई लिंक पर जाएं। ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स अपलोड करें और आवेदन पत्र जमा कर दें। उसके बाद आवेदन शुल्क का भुगतान करें और लास्ट में सबमिट किए गए फॉर्म को डाउनलोड कर लें। तो दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।